नमस्कार, आप देख रहे हैं कहानी महामहिम की। आपके साथ मैं हूं Chitra Tripathi. अब तक देश के चार राष्ट्रपति के बारे में जानकारी आप तक पहुंचा चुकी हूं कि किस तरह राजेंद्र प्रसाद देश के पहले राष्ट्रपति बने, दूसरे महामहिम चुने गए सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तीसरे महामहिम के तौर पर नाम आया देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति का जाकिर हुसैन साहब, चौथे वीवी गिरी, और अब बात करेंगे एक और मुस्लिम राष्ट्रपति की। देश का दूसरा मुस्लिम राष्ट्रपति होने का गौरव उन्हें मिला और आपको बता दें देश के पांचवें राष्ट्रपति चुने गए fakhruddin ali ahmed साहब। राजधानी दिल्ली में उनका जन्म हुआ था। indira gandhi के बेहद करीबी, लेकिन हिंदुस्तान पर जो बदनुमा दाग लगा उस दाग पर हस्ताक्षर करने वाले भी fakhruddin ali ahmed ही थे। आपातकाल, indira gandhi के एक फोन के बाद उन्होंने आपातकाल के आदेश पर दस्तखत कर दिए, जिसके बाद इस देश में जमकर अखबारों में उनका मजाक बना, उन पर कार्टून छपे। वो fakhruddin ali ahmed आखिर कैसे बने देश के महामहिम? indira gandhi के इतने नजदीक वो कैसे पहुंचे? नेहरु गांधी परिवार से उनका किस तरह का रिश्ता रहा है? fakhruddin ali ahmed ने अपने जीवन में पीछे मुड़कर आखिर क्यों नहीं देखा? लगातार कांग्रेस दो फाड़ वाली स्थिति के बावजूद वो indira gandhi के साथ आखिर क्यों खड़े रहे? indira gandhi के गलत फैसलों में भी वो उनके सारथी बने रहे। क्या है fakhruddin ali ahmed की कहानी? आज बात देश के पांचवें महामहिम की। fakhruddin ali ahmed का जन्म 1905 को राजधानी दिल्ली में हुआ। वो पेशे से वकील थे। उनके पिता असम से ताल्लुक रखते थे। आपको बताते चले, संपन्न परिवार से आने वाले fakhruddin ali ahmed, जिनके पिता सेना में कर्नल थे और असम में ये इतिहास बनाने वाले, क्योंकि पहली बार एमडी की डिग्री किसी व्यक्ति को मिली थी तो वो fakhruddin ali ahmed के पिता ही थे। 1925 में इंग्लैंड में जवाहरलाल नेहरू के संपर्क में आते हैं fakhruddin ali ahmed और उसके बाद 1931 में कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता ले लेते हैं। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें और राज्यसभा लोकसभा का उनका सफर बताएं, 1942 भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान वो सक्रिय तौर पर भाग लेते हुए गिरफ्तार हो जाते हैं। साढ़े तीन सालों तक उनको जेल में रहना पड़ता है और फिर आजादी, जिसके बाद हिंदुस्तान एक नई हवा में सांस लेता हुआ आगे की ओर बढ़ता है। 1948 में असम में जब गोपीनाथ बोरदोलोई की सरकार बनी थी तो फखरुद्दीन वित्त, राजस्व और श्रम मंत्री बने थे। आपको बताते चले, उन्नीस सौ बावन में राज्यसभा के लिए वो चुने गए।
दो बार असम में विधायक भी रहे, लेकिन indira gandhi के नेतृत्व में जब सरकार बनती है तो उन्नीस सौ सड़सठ और 1971 में असम की बारपेटा सीट से चुनकर वो लोकसभा तक पहुंचते हैं और फिर मंत्री के रूप में indira gandhi अपने मंत्रिमंडल में उनको शामिल करती हैं। indira gandhi के इतने नजदीकी कैसे होते चले गए fakhruddin ali ahmed, जिनके नाम को आगे बढ़ाते हुए indira gandhi ने उन्हें देश का महामहिम बना दिया। आपको बताते चले, कहानियां तो बहुत सारी हैं, लेकिन सबसे दिलचस्प कहानी हो जाती है देश के स्वदेशी कार के निर्माण की, जिसका सपना लेकर संजय गांधी आगे की ओर बढ़ते रहते हैं। किस तरह से उद्योग मंत्री रहते हुए तमाम बातों को दरकिनार करते हुए fakhruddin ali ahmed ने लाइसेंस संजय गांधी को दिला दिए थे और उसके बाद जमकर उनकी आलोचना हुई थी, लानत मलानत का सामना करना पड़ा था fakhruddin ali ahmed को। वो कहानी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उसके पहले आपको बताते चले आपातकाल, और ये वो वक्त था जब 25 जून की शाम को indira gandhi का फोन आता है। ये कहा जाता है कि एक आदेश आप तक पहुंचेगा, उस पर आप दस्तखत कर दीजिएगा। fakhruddin ali ahmed indira gandhi के प्रति अपनी लॉयल्टी निभाते हैं और फिर आपातकाल पर दस्तखत कर देते हैं। हिंदुस्तान में सबसे बदनुमा दाग लगाने वाले आदेश पर हस्ताक्षर करने वाले राष्ट्रपति, क्योंकि 25 जून 1975 की शाम indira gandhi का फोन जाता है उनके पास, इंदिरा उनसे बातचीत करती हैं और फिर आदेश पहुंचता है जिस पर रात में उनकी ओर से हस्ताक्षर किए जाते हैं। अगले दिन बहुत सारे कार्टून के जरिए खूब तीखी आलोचना का सामना करना पड़ता है राष्ट्रपति महोदय को, लेकिन उसके बावजूद वो indira gandhi के साथ डटे रहते हैं। आपको ये भी बताते चले, तकरीबन दो साल तक इस देश में आपातकाल लागू रहा। वो काला इतिहास जिसका जिक्र आज भी होता है तो बहुत सारे सवाल इतिहास के पन्नों में खड़े हो जाते हैं। आपातकाल जिसने हिंदुस्तान के इतिहास में indira gandhi को लेकर भी बहुत सारे सवाल खड़े कर दिए। दो सालों के बाद indira gandhi को इस तरह की इनपुट्स मिलने लगे थे कि अब स्थिति सामान्य हो रही है और अगर चुनाव होते हैं तो वो शानदार जीत हासिल कर सकती हैं, जिसके बाद लोकसभा को उनकी ओर से भंग कर दिया जाता है। देश में चुनाव होते हैं, लेकिन साढ़े तीन सौ सीटें जीतने वाली कांग्रेस पार्टी मात्र एक सौ तिरपन सीटों पर ही सिमट जाती है और 30 सालों के बाद हिंदुस्तान में, इस देश में पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनती है। यानी कि आपातकाल लगाने का फैसला indira gandhi उसको लेकर कितने भी तर्क गढ़ती रहें, लेकिन जनता ने उसे सिरे से उनके भरोसे को खारिज कर दिया। और इस तरह से मोरारजी देसाई के नेतृत्व में इस देश में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनी। आपातकाल के दौरान आपको यह भी बताते चलें कि इक्की इन पूरे आपातकाल के दौरान अगर हम देखें तो सैंतालीस ऐसे कानून भी रहे जिन्हें नौवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। अब आपके जहन में यह सवाल होगा कि आखिर ये नौवीं अनुसूची है क्या, तो जरा आगे बढ़ें fakhruddin ali की कहानी में, उसके पहले आपको बता देते हैं। नौवीं अनुसूची एक ऐसा विधान जिसको सुप्रीम कोर्ट में चुनौती नहीं दी जा सकती और indira gandhi के पास वो तमाम अपार शक्तियां जिसके जरिए उनको किसी की इजाजत लेने की किसी भी निर्णय में जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन दो साल ये तमाम शक्तियां एंजॉय करने वाली indira gandhi मोरारजी देसाई की सरकार के आगे पस्त पड़ जाती हैं और आपातकाल के काले अध्याय के साथ ही उनकी सरकार हिंदुस्तान से चली जाती है। अब आगे बढ़ते हुए एक बार फिर से fakhruddin ali ahmed की कहानी पर वापस लौटते हैं। आपको बताते चले, संजय गांधी कार बनाना चाहते थे, उनको इंग्लैंड भेजा गया था, उनका बहुत शौक भी था और इसके लिए वहां पर उनको पढ़ाई ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है। लेकिन जब लौटकर वो हिंदुस्तान आते हैं तो सीधे अपनी प्रधानमंत्री मां के पास पहुंच जाते हैं और उनकी ओर से कहा जाता है कि मुझे कार बनाने के लिए सारी सुविधाएं मुहैया कराई जाएं। इंदिरा उनको समझाती भी हैं कि इसमें जल्दबाजी करने की कोई जरूरत नहीं, लेकिन संजय गांधी अपनी जिद पर अड़े रहते हैं। उसके बाद क्या, indira gandhi के इस बे, बेटे की इस जिद को पूरी करने के लिए उस समय indira gandhi के तमाम वफादार लग जाते हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है fakhruddin ali ahmed साहब का, क्योंकि तब वो उद्योग मंत्री थे और उनकी ओर से संजय गांधी को लाइसेंस दिलाने के लिए तमाम नियम कायदे कानूनों को पीछे कर दिया गया और बाद में राष्ट्रपति के तौर पर रिटर्न गिफ्ट भी तो मिला fakhruddin ali ahmed को। इसके अलावा बंशीलाल, जिन्होंने औने पौने दामों पर उन्हें जमीन मुहैया कराई थी। बंशीलाल की बात कभी और होगी, लेकिन fakhruddin ali ahmed एक बार फिर से वापस लौटते हैं इनकी कहानी पर। वैसे आपको बताते चलें, fakhruddin ali ahmed जिनको देश का दूसरा मुस्लिम राष्ट्रपति होने का गौरव हासिल हुआ, लेकिन जाकिर हुसैन साहब की तरह ही इनकी भी मौत राष्ट्रपति के पद पर रहते हुए ही हुई। ये तैयारी कर रहे थे 11 फरवरी 1977 को, आ, उस समय इनको नमाज अदा करने के लिए जाना था, लेकिन अचानक से हार्ट अटैक आता है और फिर थोड़ी ही देर में उनकी जान चली जाती है। और इस तरह से अपने पद पर रहते हुए जान गंवाने वाले दूसरे राष्ट्रपति बन गए जाकिर हुसैन के बाद fakhruddin ali ahmed साहब। 1974 का राष्ट्रपति चुनाव, क्या इलेक्शन के पहले ही तय थी fakhruddin ali ahmed की जीत? जरा उस कहानी पर भी एक नजर डाल लेते हैं। 1974 के राष्ट्रपति चुनाव इस मायने में अनूठे थे कि कोई भी निर्दलीय उम्मीदवार चुनावी मैदान में खड़ा ही नहीं था। इलेक्टोरल कॉलेज को दो लोगों में से एक का चुनाव करना था। कांग्रेस पार्टी की तरफ से fakhruddin ali ahmed थे, जबकि वाम दलों ने बंगाल से आने वाले त्रिदीप चौधरी को चुनावी मैदान में उतारा था। आपको बताते चले, रिवोल्यूशनरी सोशलिस्ट पार्टी से आने वाले चौधरी को विपक्ष का साझा उम्मीदवार बताया जाता था। हालांकि जिस तरह से वोट पड़े थे उसके मद्देनजर माना यही गया कि विपक्षी दलों ने भी fakhruddin ali ahmed के पक्ष में ही जमकर मतदान कर दिया था।
17 अगस्त 1974 को जब मतदान हुआ, अहमद की जीत तय थी, नंबर गेम उनके साथ था। और आपको बताते चले, परिणाम जब घोषित हुए उस समय के आंकड़े, इस पर गौर से ध्यान दीजिएगा। तब इस समय पता चला कि अहमद को सात लाख पैंसठ हजार पांच सौ सतासी वोट मिले थे, जबकि चौधरी के पक्ष में महज एक लाख नवासी हजार एक सौ छियानवे मत मिले थे। इसके साथ ही आप समझ सकते हैं कि fakhruddin ali ahmed का कद किस तरह से बड़ा हो चुका था और राष्ट्रपति इस देश के पांचवें वो चुन लिए गए थे। इसके पहले कि मैं अपनी बातों को खत्म करूं, आपके लिए यह भी जानना जरूरी है कि मुस्लिम लीग fakhruddin ali ahmed पर आज़ादी के पहले बहुत डोरे डाल रहा था, लेकिन नेहरु जी की नज़दीकियों के कारण fakhruddin ali ahmed ने अपने आप को हमेशा हिंदुस्तान से, जवाहरलाल नेहरू से, असम से जोड़कर रखा और यही कारण रहा कि एक वक्त के बाद इस देश के राष्ट्रपति के तौर पर भी उन्होंने महामहिम की कुर्सी को सुशोभित किया। ये थी fakhruddin ali ahmed की कहानी। हालांकि कहानी में बड़े सारे दांव पेच भी रहे, लेकिन एक बार फिर से वो काला इतिहास जिस पर दस्तखत करके गए fakhruddin ali ahmed, जिसका जिक्र आज भी जब होता है तो हिंदुस्तान के काले इतिहास को देखना और समझना जरूरी हो जाता है। अगर fakhruddin ali ahmed ने उस आदेश पर दस्तखत नहीं किए होते तो आज का इतिहास क्या अलग होता। अगर fakhruddin ali ahmed उसे दोबारा वापस indira gandhi के पास भेज दिए होते तो आज का इतिहास क्या अलहदा होता। बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जिसको आपके लिए हम छोड़े जाते हैं, लेकिन आज कहानी महामहिम के इस एपिसोड में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे नए महामहिम के अगले किस्से के साथ, बताएंगे आपको छठवें राष्ट्रपति के बारे में, सुनाएंगे उनसे जुड़े हुए दिलचस्प किस्से। अभी के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।